Kumar Pandey here, welcome to Pandey classes. आज जो अपन लोग को पढ़ना है वह बायोलॉजी। बायोलॉजी का first chapter that is life process. बहुत दिनों के बाद बायोलॉजी लेकर आए हैं, जबकि फिजिक्स खत्म हो चुका है। I know कि फिजिक्स मैंने ख़त्म कर कर दिया, मैथ के चैप्टर ख़त्म कर दिया, हिस्ट्री का एक चैप्टर ख़त्म कर दिया, तो अब देखा कि चलो बायोलॉजी में भी हाथ आजमा लेते हैं। बायो के बाद बायो के साथ साथ उधर केमिस्ट्री भी चलेगा कुछ दिन तक, पहले ट्रिग्नोमेट्री ख़त्म हो जाए उधर से। ओके, तो हम लोग को क्या पढ़ना है, LIFE PROCESS. ठीक, तो अब आशा करते हैं इससे पहले वाला सारा वीडियो आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट हो तो कमेंट करें। WhatsApp ग्रुप से जुड़ें seven seven eight one zero five three seven seven five, या अगर उससे भी सेफ होना चाहते हैं कि अगर आपका नंबर पर्सनल नहीं देना चाहते हैं किसी को, तो प्लीज़ आप मेरे TELEGRAM ग्रुप से जुड़िए। TELEGRAM ग्रुप का जो लिंक होगा वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होगा, प्लीज़ आप उससे जुड़िएगा TELEGRAM ग्रुप पे। वहाँ पे क्या होगा कि आपका कॉन्टैक्ट से सेफ रहेगा, आपको किसी का कॉन्टैक्ट आपको शेयर नहीं होगा। दूसरा कि वहाँ पे क्विज खेल सकते हैं। तीसरा क्या होगा, पर डे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, और उसके बाद जितना ही क्वेश्चन पीडीएफ में दिए होंगे, मान लीजिए वीडियो में जो क्वेश्चन होगा उसका सॉल्यूशन भी वहीं TELEGRAM पर या पे ही होगा, और आप लोग डाउट डिस्कस भी कर सकते हैं उसमें। सो चलिए शुरू करते हैं LIFE PROCESS. ठीक, इसमें हम लोग को पढ़ना है mainly nutrition, mode of nutrition, autotrophic nutrition में दो टाइप का, प्लांट NUTRITION और फोटोसिंथेसिस। हम लोग आज यहीं तक पढ़ पाएंगे NUTRITION और ऑटोट्रॉपिक NUTRITION तक। जब हम लोग नेक्स्ट वीडियो करेंगे उस समय हम लोग हेटरोट्रॉपिक NUTRITION के बारे में पढ़ लेंगे। So please wait a while कि हम लोग आज के वीडियो में यहाँ तक ही कवर करेंगे। ठीक, क्योंकि लेंथ वीडियो को बढ़ाने से कोई फ़ायदा तो है नहीं, आपको समझ में आना चाहिए, इसके लिए ऐसा कदम लिया गया है। चलिए हम लोग को बात करना है LIFE PROCESS, यानी कि जीवन शैली, यानी जीवन क्रियाएं, जीवित क्रियाएं, जो भी होता है। तो आज हम लोग को मेनली इस प्रोसेस में पढ़ना है NUTRITION के बारे में। उससे पहले एक बात जान लें कि LIFE PROCESS समझने से पहले एक चार पांच क्वेश्चन का आंसर जानना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि एनसीईआरटी का फर्स्ट पेज में आपका दे रखा है कि how do we tell the difference between what is alive and what is not alive. आप जीवित हैं या फिर कोई चीज़ जीवित नहीं है, इसका क्या प्रमाण है? पेड़ जिंदा है कि नहीं है, इसका क्या प्रमाण है? ठीक है, अगर आप बोलिएगा, ठीक, जो हम लोग ये बोल सकते हैं, देखिए क्या बोलते हैं, if we see a dog running or a cow chewing curd or a man shouting loudly on a street, we know that these are living beings. What if the dog or cow the man were asleep? और सब लोग सो रहे होंगे अगर तीनों, मान लेते हैं कि कुत्ता भौंक रहा है, कुत्ता दौड़ रहा है, आदमी चिल्ला रहा है, और कुत्ता दौड़ रहा है, और गाय खा रही है और आदमी चिल्ला रहा है, तो हम लोग तो जानेंगे ठीक है चलिए ये लाइव है। अगर तीनों सोया हुआ हो तो हम लोग कैसे जानेंगे कि ये जीवित है या नहीं है? We would still think that they were alive, तभी हम लोग जानते हैं कि वो जिंदा है। But how we did know that, तो हम लोग कैसे जानते हैं ये बात? We see them breathing and they are alive. हम लोग उसको उनको सांस लेते देखते हैं तो सोचते हैं कि वो जीवित होंगे। What about plant? Plant में हम लोग क्या कर सकते हैं? प्लांट को तो सांस लेते हैं हम लोग नहीं देखते हैं, तो क्या बोलते हैं हम लोग कि how do we know that they are alive, plant कैसे है? तो हम लोग क्या बोलते हैं कि they are green, so some of all say that कि प्लांट is alive, कि अच्छा हरा भरा है तो जीवित होगा। But what about the plant that have leaves of colour other than green? तो उस पेड़ के बारे में बताइए जिसे जिसका पेड़ का पत्ता हरा नहीं होता, दूसरे कलर का होता है, उसके बारे में कैसे बताएंगे कि वो जीवित है कि नहीं? दे ग्रो ओवर टाइम, तो बोल देते हैं, कुछ कुछ लोग बोल देंगे कि जो धीरे धीरे बढ़ता है अपने समय के साथ बढ़ता है, इसलिए बोल देते हैं वो अलाइव है। In other word we tend to think that some of sort of movement either growth related to और not common evidence for being a living being. हम लोग एक धारणा बना चुके हैं कि जीवित होने का प्रमाण क्या है, लेंथ बढ़ना और उसका साइज में चेंजेज आना, ये हम लोग का धारणा बन चुका है। But a plant that is not visual growing is still alive. लेकिन पेड़ को तो हम लोग धीरे धीरे बढ़ते देखते नहीं हैं, वो तो बहुत टाइम लेता है बढ़ने में, तभी उसको हम लोग जीवित मानते हैं। And some animal can not breathe without visual movement. Sorry क्या देखिए, कुछ कुछ एलिमेंट, कुछ कुछ ऐसे एनिमल हैं जो कि बिना विदाउट मूवमेंट के भी सांस ले सकते हैं, तो उनको हम कैसे जानेंगे? So using visual movement as a defining character of life is not enough. So सिर्फ ये जानकर कि उसका मूवमेंट हो रहा है और उसका क्या बोलते हैं लेंथ बढ़ रहा है घट रहा है, इससे हम लोग डिफर, इससे हम लोग ये नहीं पता कर सकते हैं कि वो जीवित है कि नहीं। तो इसके लिए मेन इसके लिए क्या उपाय है? इसके लिए उपाय है LIFE PROCESS. क्या है? LIFE PROCESS, यानी LIFE PROCESS ही एक जरिया है जिसे हम लोग बता सकते हैं कि वो आदमी जीवित है कि नहीं। तो क्वेश्चन अगर ये क्वेश्चन है कि how do we tell the difference between what is alive और what is not, तो इसका आंसर क्या होगा? जो बॉडी क्या हो LIFE PROCESS करे, LIFE PROCESS करे, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? वो बॉडी क्या है? लिविंग है। अब LIFE PROCESS क्या होता है? यानी जीवित रहने के साथ साथ अपने बॉडी का फंक्शन फंक्शन को कंटिन्यू रखने के लिए जो जो क्रियाएं करनी पड़ती है उसको बोलते हैं LIFE PROCESS. यानी देखिए कि फॉर अ लिविंग बीइंग, जीवित रहने के लिए क्या देखिए, it is necessary, ये बहुत ही ज़रूरी है to perform some basic function, कुछ बेसिक फंक्शन को परफॉर्म करना for a proper body function, ताकि हमारा शरीर स्वस्थ रहे, ताकि हम लोग डैमेज से बच सकें किसको, और टूटने टाटने से बचा सकें अपने शरीर को और अपने फंक्शन को कंटिन्यूसली अच्छी तरीके से मेंटेन कर रखें। जैसे हमारे जैसे हम जैसे कि बाइक की बात करें तो उसका सर्विसिंग ज़रूरी होता है और पर डे उसका यूज ज़रूरी होता है, उसको रनिंग में रखना ज़रूरी होता है, नहीं तो वो ख़राब पड़ जाता है। उसी तरह हमारे लाइफ को भी चलाने के लिए एक पर डे का एक बेसिक फंक्शन होता है जो कि बहुत ज़रूरी है, ताकि हमारा जो बॉडी है उसका उसको डैमेज से बचाया जा सके और उसका फंक्शन को स्मूथली रन किया जा सके। उसी उसी फंक्शंस को बोलते हैं हमारा LIFE PROCESS. तो LIFE PROCESS में क्या क्या आता है देखिएगा, न्यूट्रिशन, क्या आता है? Nutrition, respiration, respiration, Transportation, transportation and third fourth one that is excretion. Next one reproduction, reproduction. क्या रिप्रोडक्शन LIFE PROCESS का हिस्सा है? क्या रिप्रोडक्शन हमारे LIFE PROCESS का हिस्सा है? यस, LIFE PROCESS का हिस्सा तो है, लेकिन हमारे बेसिक्स LIFE PROCESS का हिस्सा नहीं है। ये जीवन के लिए ज़रूरी है रिप्रोडक्शन, बट जीवन शैली को चलाने के लिए रिप्रोडक्शन ज़रूरी नहीं है, इसलिए रिप्रोडक्शन यहाँ पर नहीं होगा। सिर्फ चार हमारे LIFE PROCESS हैं। पहला NUTRITION यानी भोजन, रेस्पिरेशन यानी सांस लेना, ट्रांसपोर्टेशन मतलब कि उसका जो लेते हैं जो खाना जाता है उसका ट्रांसपोर्ट मतलब उसका चलाव बहाव, और एक्सक्रीशन मतलब उसका निकास। यही चार ज़रूरी तत्व हैं जिनसे कि हमारा बॉडी फंक्शन सही रहेगा और हम लोग काम कर पाएंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, देखिएगा कि these are function perform by an organism to maintain its life called life process. ठीक, energy is needed for them, इसके लिए एनर्जी चाहिए होगा। तो जो बेसिस LIFE PROCESS है ना, which are common to all living, जो कि सब में ज़रूरी है, वो है NUTRITION, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन और excretion. Some of the process are discussed in this chapter. इसमें से कुछ प्रोसेस को डिस्कस किया जाएगा। तो पहला हम लोग उठाए हैं क्या, NUTRITION। ठीक, तो उससे पहले चार क्वेश्चन का जवाब दे लेते हैं जो कि बेसिक क्वेश्चन है, जो कि आपको नाइन्थ में भी पढ़े होंगे। पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, देखिएगा कि why is the diffusion, why is the why is the diffusion insufficient to meet the oxygen requirement. Oxygen के रिक्वायरमेंट के लिए डिफ्यूजन क्यों कमज़ोर साबित होता है? Because diffusion के समय ऑक्सीजन क्या होता है, oxygen present in less amount. Water का जब डिफ्यूजन होता है वह तो ऑक्सीजन क्या होता है, प्रेजेंट इन लेस अमाउंट। और जो वहाँ के मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, जैसे कि वेल हो गया, काफ़ी बड़ी बड़ी मछलियाँ जो हो गई, तो क्या है, मल्टी सेलुलर है, तो उसका ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट क्या है, ज़्यादा है। ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट, ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट कितना है, हैवी है, और, और मिल कितना रहा है, कम मिल रहा है। तो दैट्स वाई डिफ्यूजन सफिशियंट नहीं हो पाता है ऑक्सीजन के रिक्वायरमेंट में। मल्टी सेलुलर समझ में आ गया ना, जैसे कि जिसके पास बहुत सारे सेल होते हैं, ह्यूमन बीइंग वगैरह। ठीक, पहला क्वेश्चन क्लियर। दूसरा question, what criteria do we use to decide whether something is alive. तो क्राइटेरिया क्या क्या होगा कि वो बेसिक फंक्शन जो कि होता है LIFE PROCESS, उसको कंटिन्यू करे, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन, ठीक है, रेस्पिरेशन, NUTRITION से फॉलो करें। What are the outside raw material use for living being. जो आउटसाइड रॉ मटेरियल जो यूज करता है वो होता है न्यूट-, अ, हमारा फूड ग्रेन्स जो होता है ना, हमारा जो फूड हम लोग लेते हैं वो क्या है, बाहर से रॉ मटेरियल लेते हैं ताकि हमारा ऑर्गेनिज्म या बाहर का क्या करता है, बाहर से रॉ मटेरियल के तौर पे एनर्जी लेता है। What process would you consider essential for maintaining life. कौन सा प्रोसेस इसेंशियल है मेंटेनिंग लाइफ के लिए? तो LIFE PROCESS इसेंशियल है, जैसे कि NUTRITION, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन और एक्सक्रीशन और रेस्पिरेशन जरूरी है किसके लिए, लाइफ के मेंटेनेंस के लिए, NUTRITION। अब बात करते हैं NUTRITION क्या होता है। देखिए एक मिनट, ओके, देखिए न्यूट्रिशन क्या होता है। Energy is required by living organism to perform various activity near energy necessary for survival. जीने के लिए बहुत सारे एक्टिविटी को फॉलो करना पड़ता है। एनर्जी इसके लिए क्या होता है, एनर्जी रिक्वायर्ड होता है। Various activities necessary for the survival. Nutrition is the process, nutrition क्या एक ऐसा प्रोसेस है to transfer source of energy, source of energy का ट्रांसफर किससे, फूड से, from outside the body to क्या होता है, मतलब कि बाहर से, बाहर से किसी का, अ, एनर्जी का सोर्स को ट्रांसफ़र करना बॉडी में, उसको बोलते हैं न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन क्या है, nutrition is the process of transfer of source of energy from outside to the body of an organism for maintaining living structure. जीवन शैली को जीने के लिए जो बाहर से एनर्जी हम देते हैं थ्रू फूड, इसको बोलते हैं न्यूट्रिशन। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में बोले तो it is the process by which, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि ऑर्गेनिज्म जो होता है ऑब्टेन करता है nutrients and utilize them for obtaining energy. Nutrients को न्यूट्रिएंट्स को ऑब्टेन करता है और क्या करता है, उसको एनर्जी को ऑब्टेन करने में मदद करता है, जैसे कि बॉडी बिल्ड, मतलब building and repairing of the tissue, tissue का बनाना या फिर रिपेयर करने के समय उस एनर्जी को यूज करता है। Nutrients are defined as substance, nutrients ऐसा सब्सटेंस है required to for for the growth and maintenance of living body, that is their material which are provide nutrition to the organism. जो न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, एक न्यूट्रिएंट्स एक सब्सटेंस है जो कि रिक्वायर्ड होता है प्रॉपर ग्रोथ के लिए और लिविंग बॉडी के मेंटेनेंस के लिए। These are material which provide nutrition to organism. क्या कहता है, न्यूट्रिशन देता है। तो न्यूट्रिएंट्स में आपका हो गया जैसे कि विटामिन, मिनरल, आयरन, पोटेशियम, ये सब जो इंपॉर्टेंट तत्व है जो जरूरी है उसको बोलते हैं न्यूट्रिएंट्स, जो कि हमारा ग्रोथ के, अ, प्रॉपर ग्रोथ और मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी है। और न्यूट्रिशन क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस जिससे कि हम लोग एनर्जी को इनसाइड आउटसाइड बॉडी, क्या बोलते हैं, एनर्जी को आउटसाइड द बॉडी से क्या करते हैं, इंटर करवाते हैं, अब लेते हैं हम लोग बाहर से लेते हैं, ठीक है, वही बात है। नेक्स्ट वन, अब बात करते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन लेने का दो मोड है, पहला ऑटोट्रॉपिक, दूसरा हेटरोट्रॉपिक। देखिए, it means that method of method of procuring food by an organism, different organism have different mode of nutrition. दूसरे दूसरे हर एक ऑर्गेनिज्म का, हर एक जीव जंतु का अलग अलग न्यूट्रिशन लेने का मोड है। Two modes of nutrition are autotrophic, जो दो मोड है वो, वो है ऑटोट्रॉपिक और हेटरोट्रॉपिक। देखिएगा, सम ऑर्गेनिज्म जो है, कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म जो है, some organism use simple food material obtain from the inorganic sources in the form of carbon dioxide and water. कुछ जो ऑर्गेनिज्म है वो सिंपल यानी सादा भोजन करते हैं जो कि इनऑर्गेनिक सोर्स होता है, अ, from carbon dioxide and water से। These organism are termed as autotrophs, उसको ऑटोट्रॉप बोलते हैं। And these are nutrition is called autotrophic mode of nutrition. तो जो न्यूट्रिशन लेते हैं, कुछ कुछ लोग जो होते हैं जो कि प्राकृतिक चीज़ों पर भरोसा करते हैं और इनऑर्गेनिक चीज़ खाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑटोट्रॉप्स होंगे। और जो इस मोड को हम लोग बोलते हैं ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन।
ठीक है, नेक्स्ट वन, अदर ऑर्गेनिज्म, जो बाकी ऑर्गेनिज्म है which utilize complex organic substance, जो कि कॉम्प्लेक्स चीज़ खाते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट खाए, फैट्स को खाए, प्रोटीन को खाए, एक्सेट्रा खाए, they have to broken down into simpler ones. उसको क्या करना है, उसको तोड़ना पड़ता है। जैसे कि आप कोई चीज़ खाइएगा तो उसको, उसको टुकड़ा टुकड़ा में करके before using them for the growth और maintenance of term as heterotrophic. Maintenance और ग्रोथ के लिए जो इसको यूज करना है तो उसको बिना तोड़े यूज नहीं कर सकते, तो तोड़ के जो यूज किया जाएगा उसको बोलते हैं हेटेरोट्रॉप्स, और इस मोड को बोलते हैं हम लोग heterotrophic mode of nutrition. For such organism use biocatalyst called enzyme. जैसे कि इसके लिए क्या होता है, मान लीजिए कि आपको किसी भोजन को आपने लिया, उसको सिंपलर मॉलिक्यूल में तोड़ना पड़ता है, उसके लिए हमें क्या आता है, कॉल्ड एंजाइम काम आता है। एंजाइम दो तरह का होता है, एक होता है प्रोमोटर, क्या होता है प्रोमोटर, और एक होता है पॉइजन। पॉइजन प्रोमोटर क्या करता है, स्पीड को बढ़ा देता है, डाइजेशन स्पीड को बढ़ाता है। सोचिए ना, अगर एंजाइम नहीं रहे हमारे सब अगर स्टमक में, तो आप एक खा, एक निवाला को पचाने में तीस घंटा समय लगेगा उस एक निवाला को पचाने में। तो क्या करता है प्रोमोटर, क्या करता है, स्पीड को इन्हांस कर देता है, और वहीं अगर पॉइजन खा लिए तो <laughs> समझिए कि आपका लाइफ का स्पीड ही खत्म हो जाएगा। ठीक, तो आपको समझ में आया हम लोग कहाँ से बात किए थे, LIFE PROCESS क्या होता है, न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन कौन कौन है, एक ऑटोट्रॉपिक है, एक हेटरोट्रॉपिक है। ऑटोट्रॉपिक में वो लोग आते हैं जो कि सिंपलर फूड को ऑब्जर्व करते हैं फ्रॉम इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, और हेटरोट्रॉपिक वो होते हैं जो कि कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को एक्वायर करते हैं, कहाँ से, जैसे कि in the form of carbohydrate, fat, protein के फॉर्म में एक्वायर करते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं हेटरोट्रॉप, और इस मोड ऑफ न्यूट्रिशन को बोलते हैं हम हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। आगे चलें, देखिए अब बात करते हैं ऑटोट्रॉपिक का डिटेल्स में। देखिए पहला, this mode of nutrition is perform by an autotroph. इसको ऑटोट्रॉप लोग करते हैं, जिसको हम लोग शाकाहारी बोलते हैं। Example, green plant producer are so, green plant जो प्रोड्यूसर होते हैं और सम बैक्टीरिया जो होते हैं जो भी इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं। On the basis of source of energy utilize for the preparation of food, autotroph are categorized in two type. देखिए ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में जो खाना बनाने का जो प्रक्रिया प्रक्रिया होता है उसको दो टाइप में बांटा गया है। पहला फोटोसिंथेसिस ऑटोट्रॉफ, दूसरा केमियोसिंथेसिस ऑटोट्रॉफ। देखिए तो फोटोसिंथेसिस ऑटोट्रॉफ क्या होता है, जिसमें कि green plant fulfil their demand, क्या करते हैं, green green plant fulfil their carbon and energy required by the process of photosynthesis using sunlight as a source of energy, such organism called photosynthesis. Photo में इसका होता है लाइट, आप याद रखिएगा, ट्रिक से समझिएगा, ज़्यादा समझ में आएगा। फोटो और सिंथेसिस अलग अलग कर लीजिए इसको। फोटो मीन्स हो गया आपको लाइट यानी सनलाइट, और सिंथेसिस मतलब होता है पकाना। तो जो प्रकाश की किरणों से खाना पकाए उसको बोलते हैं हम लोग फोटोसिंथेसिस। और केमियोसिंथेसिस में क्या हो गया, जो कि केमिकल से हेल्प से बना, जैसे कि बैक्टीरिया सब क्या करता है, कुछ बैक्टीरिया होता है, bacteria utilize chemical energy instead of light energy to synthesize their organic material food, such organism are called chemioautotroph. Chemoautotrophic वो लोग होते हैं जो वो बैक्टीरिया होता है जो कि बैक्टीरिया सब कुछ कुछ बैक्टीरिया हैं जो कि केमिकल का इस्तेमाल करते हैं अपने फूड को पचाने के लिए।
सॉरी, उसको बोलते हैं हम लोग केमियोट्रॉप। और फोटोसिंथेसिस ऑटोट्रॉप क्या होता है, जो कि लाइट एनर्जी को रिक्वायर करके वाटर, सनलाइट और कार्बन डाइऑक्साइड क्लोरोफिल की मदद से बना है, इसको बोलते हैं हम लोग फोटोसिंथेसिस ऑटोट्रॉप। अब बात करते हैं प्लांट न्यूट्रिशन में फोटोसिंथेसिस के बारे में, ठीक। देखिएगा, बोला जाता है कि complex process by which green part of their plant synthesize organism food in the form of carbohydrate from carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll, इसको बोलते हैं हम लोग फोटोसिंथेसिस। देखिए क्या है कि फोटोसिंथेसिस एक, फोटोसिंथेसिस एक ऐसा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है जिससे कि पौधे के पार्ट्स ऑर्गेनिक फूड को सिंथेसाइज करते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में कहता है, कार्बन डाइऑक्साइड सिंथेसाइज करते हैं कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में, ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड से, ठीक ना। वही लिखा हुआ है कि जो ऑर्गेनिक जो सिंथेसाइज करते हैं फूड वो कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में करते हैं, कहाँ से, from the carbon dioxide, carbon carbon dioxide से, वाटर से, in the presence of sunlight, sunlight के प्रेजेंट में और क्लोरोफिल के प्रेजेंट में, ठीक। यानी कि फोटोसिंथेसिस एक ऐसा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है जिसमें कि पौधा के पार्ट जो होते हैं ऑर्गेनिक फूड को सिंथेसाइज करते हैं कार्बोहाइड्रेट के रूप में, किससे, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड से लिया हुआ होता है, और पानी, सनलाइट के प्रेजेंस में और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में, इसको बोलते हैं हम लोग फोटोसिंथेसिस। तो इसके से क्वेश्चन आता है जो कि आपको कंठस्थ कर लेना है, because ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। क्या होता है, six C O two plus twelve H two O in the presence of sunlight and chlorophyll give us six C H twelve O six plus six H two O plus six C O two. यहाँ से ऑक्सीजन बाहर निकल जाता है, वाटर बाहर निकल जाता है और C six H twelve O six बच जाता है, ठीक है। इसको मतलब ग्लूकोज, और ग्लूकोज फ्रुक्टोज में टूटता है, ठीक है। ग्लूकोज जो है बाद में टूट जाता है फ्रुक्टोज में, ठीक है, टूट जाता है। वही बता बता रहे हैं, बस एक सिंपल सा एक एक्स्ट्रा नॉलेज था आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसमें क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट प्लांट को क्या होता है, एनर्जी देता है, देता है ना, कार्बोहाइड्रेट प्लांट को एनर्जी देता है, और जो बच जाता है ना, जो एनर्जी मान लीजिए लेके यूटिलाइज करके बच जाता है, उसको स्टार्च के फॉर्म में सेव रखता है प्लांट। क्या करता है, जैसे कि मान लेते हैं कि आपके पास इसके पास फाइव किलो जूल का एनर्जी रहा होगा, ठीक, और टू को जो टू के जी जूल इस्तेमाल कर लिया, इसके पास थ्री के जी जूल जो एनर्जी बचा इसको इस रोक देता है, और इसको किस फॉर्म में रोकता है, स्टार्च के फॉर्म में। किस फॉर्म में रोकता है, स्टार्च के फॉर्म में। कि कौन, प्लांट। और इसी को ग्लाइकोजन के फॉर्म में रोकता है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में रोकता है कौन, एनिमल। जो लेफ्ट जो बच जाता है न्यूट्री, जो लेफ्ट एनर्जी बच जाता है उसको प्लांट जो है स्टार्च के फॉर्म में रखता है, और जो एनिमल है वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में रखता है। कोई दिक्कत नहीं ना, वही लिखा हुआ है। आगे देखिए, अब बात करते हैं इवेंट इन फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में क्या क्या इवेंट होता है उसके बारे में बात करते हैं। पहला इवेंट जो होता है वो होता है एब्जॉर्प्शन, मतलब पहले तो लाइट का एब्जॉर्प्शन होगा, तो वही लिखा हुआ है absorption of light energy by chlorophyll. Chlorophyll क्या करता है, सोलर लाइट एनर्जी को ट्रैप करके रखता है। क्या करता है, रोक के रखता है, बांध के रखता है, सोलर एनर्जी को बांध के रखता है। दूसरा बात क्या होगा, अब क्या होगा, टूटना होगा, यानी conversion of light energy into chemical energy and splitting of water molecule into hydrogen and oxygen. पहला बात क्या होगा कि पहला बात तो लाइट एनर्जी को क्या करेगा, पत्ता लेगा, क्लोरोफिल लेगा, ठीक। दूसरा क्या करेगा, उस लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में तोड़ेगा, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में तोड़ देगा। उसके बाद वाटर के मॉलिक्यूल में से वाटर अलग और हाइड्रोजन, वाटर अलग और सॉरी ऑक्सीजन अलग और हाइड्रोजन अलग कर दिया जाएगा, ठीक। तीसरा बात क्या होता है, reduction of carbon dioxide into carbohydrate. अब क्या हुआ, जो कार्बोहाइड्रेट कार्बन डाइऑक्साइड है उसको कार्बोहाइड्रेट में बदल दिया जाएगा। पहला समझ में आ गया, पहला क्या होगा एब्जॉर्प्शन, दूसरा क्या होगा कन्वर्जन, और तीसरा क्या होगा रिडक्शन। एब्जॉर्प्शन किसका होता है, लाइट एनर्जी का। कौन करता है, क्लोरोफिल करता है। किस क्लोरोफिल कहाँ रहता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर रहता है। क्लोरोप्लास्ट का पिगमेंट है एक, ठीक। अब क्लोरोप्लास्ट भी क्या होता है उसको आगे बताएंगे। उसके बाद देखिए कन्वर्जन, उसका क्या होता है, कन्वर्जन ऑफ लाइट एनर्जी। जो लाइट एनर्जी ट्रैप हो गया उसको क्या करता है, कन्वर्ट करता है, यानी फिजिक लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। उसके बाद वाटर मॉलिक्यूल से हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अलग कर लिया जाता है। तीसरा बात क्या होता है, reduction of carbon dioxide to carbohydrate. Carbon dioxide को तोड़ के कार्बोहाइड्रेट बना दिया जाता है। और जो एबव स्टेप है, जो कि बाकी जितना भी स्टेप हो रहा है ये the above step may or may not take place one after the other immediately. मतलब जरूरी नहीं कि ये जल्दी से लिए लाइट लिए और तुरंत एनर्जी में कन्वर्ट किए केमिकल एनर्जी में, तुरंत रिडक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट का कन्वर्जन हो जाता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। देखिए एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है, देखिए जैसे कि प्लांट का जो डिजर्ट में प्लांट होते हैं, डिजर्ट प्लांट जो कि कार्बन डाइऑक्साइड रात में लेते हैं, ठीक है, और prepare an intermediate compound, this intermediate compound acted upon the energy absorb during the day by the chlorophyll. और क्या करते हैं, रात में कार्बन डाइऑक्साइड से एब्जॉर्ब करके एक इंटरमीडिएट बना देते हैं। इंटरमीडिएट कहने का मतलब आप समझिए क्या कि अगर आप मान लीजिए सब्जी बनाती हैं आपकी मम्मी या फिर आप बनाते हो कहीं, आप जानते हो सब्जी कैसे बनती है, तो आपका जो बीच वाला पार्ट होता है, मतलब आप पहले सब्जी में डालें, भूंजे उसको, तो जो भुजा हुआ पार्ट होता है विदाउट पानी डाले हुए, सब्जी बनने से पहले जो पानी डाला जाता है उससे पहले जो भुजा हुआ पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम लोग इंटरमीडिएट। और आप ऐसा समझ सकते हैं कि उबला हुआ अंडा में से क्या कीजिए, अंडा को उबाल करके आधा ही उबालिए तो उसके पास उसके बीच में कुछ कुछ पार्ट रह जाएगा जो कि उबला हुआ नहीं रहेगा, उसको बोलते हैं हम लोग इंटरमीडिएट, मतलब बीच का पार्ट। तो क्या करता है कि रात में क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेके रखता है और एक इंटरमीडिएट बना लेता है। उसी इंटरमीडिएट को दिन में यूज करता है न्यूट्रिशन को, दिन में यूज करता है किस करने में, क्लोरोफिल इसको यूज करता है दिन में, बाकी अदर फंक्शन करने में।
अब बात करते हैं साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस, मतलब फोटोसिंथेसिस में जो साइट सब था उसके बारे में, क्लोरोप्लास्ट के बारे में बात करते हैं। पहले पहले बात देखिए तो leaves are the major photosynthesis organ of the plant. Plant का फोटोसिंथेसिस करने का मेन ऑर्गन जो है वो लीफ ही है, because they have large surface area, इनके पास सरफेस एरिया लार्ज होता है, वास्कुलर सप्लाई होता है फूड करने के, फूड का और वाटर का सप्लाई के लिए, apparent for gases exchange, gas exchange करने के लिए, पानी का सप्लाई के लिए, खाने का सप्लाई के लिए बहुत अच्छा इसके पास सरफेस एरिया होता है, इसलिए जो प्लांट का लीफ होता है वो खाना बनाने का मेजर सोर्स है। देखिए leaves contain green dot that are called cell organelle called chloroplast. Leaves के पास एक ग्रीन ग्रीन डॉट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं सेल ऑर्गेनेल, जिसको कि नाम दिया गया है क्लोरोप्लास्ट। और chloroplast are the site of photosynthesis as they contain chlorophyll pigment. इसको क्लोरोप्लास्ट को इसलिए साइट बोला जाता है because इसमें इसके अंदर जो होता है क्लोरोफिल पिगमेंट मौजूद होता है, जो कि ट्रैप करता है solar energy in the form of sun. Sun के सोलर एनर्जी को ट्रैप करके रखता है। और जिस in the cross section of leaf chloroplast appeared on numerous disc like organelle just below the upper epidermis. The structure of leaf can be broadly studied under the section of a leaf. ये जो बातें हैं आपको नहीं समझ में आई होगी, इसको मैं आगे बताऊंगा, उससे पहले इतना जान लीजिए कि क्लोरोप्लास्ट होता है अपीयर करता है बहुत एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर की तरह, कब, जब क्रॉस सेक्शन ऑफ लीफ होता है, ठीक। तो स्ट्रक्चर ऑफ लीफ जो होता है can be broadly studied under cross section of leaf. तो जो लीफ का जो स्ट्रक्चर है असली, उसको अच्छा से समझना के लिए क्रॉस सेक्शन ऑफ लीफ पढ़ना जरूरी होता है। अब बात करते हैं एपिडर्मिक। एपिडर्मिस क्या होता है, देखिए let me zoom. अब देखिए cross section of leaf, leaf का क्रॉस सेक्शन कैसे होता है, देखिए देखिए internally a leaf contain following main part. Leaf के अंदर क्या क्या होता है, देखिए पहला एपिडर्मिस, ठीक। एपिडर्मिस क्या होता है, it is outer most layer of the leaf, leaf का सबसे ऊपरी भाग, और जो दो पार्ट कंसिस्ट करता है, पहला अपर एपिडर्मिस जिसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, जो खाली प्रोटेक्ट करता है इंटरनल लीफ टिश्यू को, preventing excessive water loss through evaporation. Evaporation द्वारा या ट्रांसपोर्टेशन द्वारा इसके एक्सेस जो इवेपोरेशन होता है, नहीं एक्सेस वाटर लॉस होता है, उसको रोकने के लिए, sorry, it protect the internal leaf tissue by preventing excessive water, जो कि एक्सेसिव वाटर लॉस होता है उसको रोकने के लिए एक ऊपर एपिडर्मिस मतलब कि लीफ का सबसे पहला पार्ट होता है, उसका होता है नीचे होता है लोअर एपिडर्मिस। ये क्या करता है, which contain stomata and help in gases in the plant. Plant के अंदर गैसेस गैसेस का एक्सचेंज करने के लिए ये स्टोमाटा में प्रेजेंट होता है और इसको लोअर एपिडर्मिस बोलते हैं। देखिए और मान लेते हैं कोई लीफ है, देखिए यहाँ पे अच्छे से पिक्चर बना दिया गया। देखिए अगर मान लेते हैं ये कोई लीफ का टुकड़ा है, ठीक, ये रहा लीफ से टुकड़ा है, यहाँ से एक लाइट ऐसे गया होगा यहाँ पे, देखिए तो क्या होगा, देखिए इसके जो ऊपर का जो पार्ट है, यानी कि मान लेते हैं ये वाला पार्ट, इसको बोलते हैं हम लोग अपर एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं, अपर एपिडर्मिक, एपिडर्मिक सेल। और नीचे वाला क्या बोलते हैं, लोअर एपिडर्मिक सेल। इस लोअर एपिडर्मिक सेल जो स्टोमाटा में प्रेजेंट होता है उसके पास होता है क्लोरोफिल, उसके पास होता है और गार्ड सेल वगैरह, ठीक है। हम लोग आगे पढ़ेंगे इसके बारे में और डिटेल में, चिंता नहीं कीजिए। नेक्स्ट अब बात करते हैं स्टोमाटा क्या होता है। अभी पढ़े थे क्या होता है कि क्लोरोफिल स्टोमाटा में प्रेजेंट होता है। इसमें क्या होता है देखिए कि stomata these are the tiny pores, एक छोटा सा छिद्र है, mostly found in the lowest epidermis, एक लोएस्ट एपिडर्मिस में होता है जो कि गैसेस चेंज होने में मदद करता है। किसको, बहुत जल्दी फास्ट गैसेस चेंज होने में मदद करता है between plant and atmosphere. Atmosphere और प्लांट के गैसेस चेंज में बहुत अच्छा मदद करता है कौन, स्टोमाटा। अब बात करते हैं गार्ड सेल क्या होता है। These are the bean shaped like cell that frame the stomatal opening. They contain chloroplast and have cell wall. Each pair of guard cell control the opening and closing of the stomata, hence controlling the rate of diffusion of gases into. देखिए वो जो पेड़ का पत्ता है ना, उस पत्ता के पास गार्ड सेल भी होता है, नाम का चीज़ होता है, जो कि क्या करता है, एक, एक बीन शेप का होता है, मतलब कि हार्ट किडनी का शेप का होता है, जो कि क्या करता है क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट को कंटेन करता है। हर दोनों इसके पास सेल वॉल भी होता है, और जो दोनों गार्ड सेल है वो क्या करता है, कंट्रोल करता है इसका ओपनिंग और क्लोजिंग स्टोमाटा का। सॉरी देखिए क्या करता है, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टोमाटा के ओपनिंग और क्लोजिंग को देखता है, ठीक है। गार्ड सेल क्या करता है, कंट्रोल करता है ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमाटा, कि कितना गैस चेंज हुआ, इसका नियम, इसका क्या करता है ये समझिए कि ये एक टोल नाका की तरह डेट करता है कि कितना बार आप आए और गए, इसको निगरानी करता है कौन, गार्ड सेल। स्टोमाटा क्या होता है कि स्मॉल होल होता है किसमें, लोअर एपिडर्मिस में, जिससे कि गैसेस एक्सचेंज हो पाता है। उसी तरह एपिडर्मिक क्या था, एक एपिडर्मिक एक कवरिंग था, ऊपर और लोअर दो टाइप का होता है, वही बता दिए। क्लोरोप्लास्ट क्या होता है वही बता दिए। क्लोरोफिल क्या होता है वो भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वन, अब केस देखना है opening and closing of stomata के बारे में। देखिए तो क्या होता है, देखिए opening and closing of stomata is import is क्या होता है, opening and closing of stomata in an important event in the process of photosynthesis. क्या है, क्लोजिंग और ओपनिंग जो स्टोमाटा का होता है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, फोटोसिंथेसिस में। Along with gases exchange large amount of water loss, सब क्या होता है स्टोमाटा द्वारा होता है ना, गैसेस का एक्सचेंज हो गया, वाटर का लॉस हो गया ट्रांसपोर्टेशन द्वारा। ऑल्सो अकर थ्रू स्टोमाटा, सब कुछ स्टोमाटा से होता है। So plant close stomata when they do not need carbon dioxide and want to conserve water. अगर पेड़ के पत्ते को पानी बचाना होता है तो क्या करता है, अपने क्लोज स्टोमाटा के गार्ड सेल को क्लोज कर देता है, स्टोमाटा को क्लोज कर देता है, जिससे कि कार्बन डाइऑक्साइड अब अंदर नहीं आ सकता है, मतलब सॉरी मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड को इंटर नहीं करेगा, और इससे क्या होगा कि पानी बच जाएगा।
अब देखिए क्या बोलता है कि each stomata is bounded by two kidney shape guard cell. जो हर एक स्टोमाटा है वो दो किडनी शेप गार्ड सेल से बंधा होता है। देखिए यहाँ पे गार्ड से बंधा होता है और इसका opening and closing of stomata is caused by the change in turgidity of the guard cell. When guard cell take up the water and become rich turgid, the stomata open. When guard cell loses water, the stomata close. देखिए गार्ड सेल जब पानी रखता है तो क्या होता है, मुंह खुला रहता है, और जब गार्ड सेल ही पानी अपना लूज कर देता है तो क्या होता है, मुंह बंद होता है किसका, स्टोमाटा का। और एपिडर्मिक सेल बोल सकते हैं इसको, ठीक है। स्टोमाटा क्लोज होता है इसके when guard, जब गार्ड सेल अपना पानी खो जाता है तो स्टोमाटा क्लोज होता है, और जब गार्ड सेल फूल जाता है तो क्या होता है, स्टोमाटा का गेट खुल जाता है। Stomata is cause by the change in turgidity of the guard cell. Guard cell के ही टर्गिडिटी के कारण स्टोमाटा क्या होता है, स्टोमाटा का फॉर्मेशन होता है। देखिए the opening and closing of stomata, stomata का खुलना और बंद होना गार्ड सेल पर निर्धारित करता है। अगर गार्ड सेल के पास पानी होगा तो फूल जाएगा, फूल जाएगा तो गेट खुल जाएगा, अगर नहीं फूला यानी कि पचक गया तो पचक गया तो गेट बंद हो जाएगा। That's the point, hope you understand. Next one, in plant and most algae, देखिए यहाँ पे क्या नोट्स भी दे रखा है। In plant and most algae, plant और बहुत सारे एल्गी में photosynthesis occur in chloroplast present in leaf. Photosynthesis chloroplast में ही हो जाता है जो कि लीफ में मौजूद होता है। अब बात करते हैं condition necessary for photosynthesis. Photosynthesis होने के लिए जो कंडीशन नेसेसरी है वो क्या क्या है उसके बारे में अब जिक्र करते हैं। देखिए बात करते हैं सनलाइट के बारे में। देखिए सनलाइट क्या होता है, sunlight it affect the rate of photosynthesis by its varying intensity, quality and duration. Duration, quality और इंटेंसिटी के कारण सनलाइट क्या कर सकता है, फोटोसिंथेसिस के रेट को बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है। क्लोरोफिल क्या होता है, क्लोरोफिल एक बहुत ग्रीन कलर का एक फोटोसिंथेसिस पिगमेंट है जो कि क्लोरोप्लास्ट में मौजूद होता है, जिससे कि प्लांट अपना खाना बनाते हैं और सोलर एनर्जी को ट्रैप करके रखते हैं। तो एक क्वेश्चन आपके मन में उठना चाहिए और उठता ही होगा कि जब ग्रीन प्लांट ही खाना बना सकते हैं तो, तो रेड प्लांट और ब्लू प्लांट जो या फिर या फिर येलो कलर का जो लीफ होता है वो अपना खाना कैसे बनाते होंगे। तो आपको कन्फ्यूजन के लिए बता दें कि उनके पास भी क्लोरोफिल होता है, लेकिन वो एंथ्रो जैसे हो गया, तुम आपको बोल दे कि एंथोसाइनिन हो गया, कैरोटिनोइड्स हो गया, ये सब क्या करता है, तोप के रखता है, यानी कि एक कवरिंग लेयर बनाया जाता है किस पे, एक आपको जैसे कि क्लोरोफिल पे। इसलिए आपको लगता है कि ग्रीन प्लांट है, ग्रीन लीव्स है, बट ऐसा होता नहीं है। एक्चुअली में उनके पास भी क्लोरोफिल मौजूद होती है। सो वो लोग भी खाना बनाते हैं इस मेथड से, ठीक। Next, raw material for photosynthesis, यानी कि फोटोसिंथेसिस करने के लिए जो जरूरी आवश्यक रॉ मटेरियल, मतलब कि डेली का यूज करने वाला, मतलब उसका जो रॉ मटेरियल मतलब कच्चा चीज़ होता है जिससे कि शुरुआत होता है, तो पहला आता है कार्बन डाइऑक्साइड। पहले क्या आता है, कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होता है, क्या करता है, it release into atmosphere during respiration. ये रेस्पिरेशन मतलब कि हम जो सांस छोड़ते हैं तो निकलता है। Enter the leaf through stomata, और ये पत्ते के अंदर घुसता है स्टोमाटा द्वारा। That is tiny pores present on the surface of leaf through which massive amount of gas exchange take place in the leaves. Stomata एक ऐसा छिद्र, छोटा छिद्र है जिसके थ्रू बहुत सारा गैस का एक्सचेंज होता है जो कि लीफ में प्रेजेंट होता है, लोअर एपिडर्मिस में होता है, ठीक है।
अपार्ट फ्रॉम this, इसके अलावा भी सरफेस ऑफ स्टीम, यानी स्टीम के सरफेस पे, पत्ता पे, रूट्स पे, also convert in the gases, gases exchange में ये लोग भी सपोर्ट करते हैं, ठीक। कौन कौन है, स्टीम भी करते हैं, लीफ भी करते हैं और रूट्स भी करते हैं, किसका, गैसेस के एक्सचेंज करने में। लेकिन जो लीफ करता है उतना ये लोग नहीं कर पाता है, because leaf में स्टोमाटा प्रेजेंट होता है, स्टोमाटा बहुत सारा ही गैस एक्सचेंज करने का जरिया है, ठीक। अब बात करते हैं aquatic plant causes C O two dissolve in water for photosynthesis, जो कि प्लांट, अब मान लीजिए जो समुद्री प्लांट है जो कि नीचे समुद्र के नीचे हैं, वो लोग अपना खाना कैसे बनाते हैं, उनको सी ओ टू कहाँ से मिलता होगा? तो सी ओ टू और ओ टू जो चीज़ होता है वो पानी में डिजॉल्वेबल है, तो एक्वेटिक एनिमल सांस वहाँ से लेते हैं जब पानी में वाटर डिजॉल्व होता है। और फोटोसिंथेसिस कब करते हैं प्लांट, समुद्री जीव, समुद्री प्लांट, जब कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है उनको पानी के द्वारा, ठीक। अब बात करते हैं वाटर क्या होता है। देखिए वाटर का रोल क्या है, वाटर क्या होता है तो बहुत गलत बात हो गया। वाटर का रोल क्या है फोटोसिंथेसिस में वो देखिए क्या करता है, it is observe by the root, ये क्या करता है, इसको रूट ऑब्जर्व करता है फ्रॉम द सॉइल, मतलब मिट्टी से, and transported upward through the xylem and the leaves and then to photosynthesis cell. क्या करता है, जाइलम द्वारा पानी को क्या करता है, रूट से खींच करके वापस ऊपर भेज दिया जाता है, किसके, कहाँ पे, फोटोसिंथेसिस सेल में। These water molecule, इस वाटर मॉलिक्यूल को तोड़ दिया जाता है प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, सनलाइट के प्रेजेंट में तोड़ दिया जाता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। इस प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग फोटो प्रोटोलाइसिस ऑफ वाटर। क्या बोलते हैं, फोटोलाइसिस ऑफ वाटर बोलते हैं। जब क्या होता है कि किसी सनलाइट द्वारा पानी को तोड़ के हाइड्रोजन ऑक्सीजन में बदल दिया जाए, उसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, फोटोलाइसिस ऑफ वाटर। क्या करता है, मान लीजिए एक रूट है ये किसी प्लांट का, तो प्लांट क्या होता है, पानी को खींचता है, और एक होता है जाइलम और एक होता है फोलम, एक्स और पी। जाइलम मतलब कि पानी और फोलम मतलब कि खाना, इसके द्वारा क्या कहता है, फोलम यानी फूड, और एक से जो बच गया तो जाइलम मतलब कि पानी के लिए क्या होता है, जाइलम से द्वारा उसको भेज दिया जाता है। अदर मटेरियल यानी कि जो और एक्स्ट्रा तत्व यूज होता है, जैसे कि नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आयरन और मैग्नीशियम, ये सभी उनको मिल जाते हैं फोटोसिंथेसिस में जो जरूर होता है। इसको सॉइल से ले लेता है प्लांट, कहाँ से लेता है, मिट्टी से ले लेता है। नाइट्रोजन क्या है कि इसेंशियल एलिमेंट है जो कि यूज किया जाता है synthesis of photo protein and other compound. बाकी सब कंपाउंड और प्रोटीन को तोड़ने के लिए नाइट्रोजन का यूज किया जाता है। It is taken up in the form of inorganic nitrate और as organic compound prepared by bacteria from atmospheric region. Nitrate या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि बैक्टीरिया बनाता है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन से, उसको इस्तेमाल करते हैं कब, इसके फॉर्म में लिया जाता है फोटोसिंथेसिस में। अब बात करते हैं हम लोग हेट्रोट्रॉपिक NUTRITION के बारे में। हम लोग ऑटोट्रॉपिक के बारे में पढ़ चुके हैं, फोटोसिंथेसिस के बारे में पढ़ चुके हैं, उसके उसका सारा रोल पढ़ चुके हैं, कैसे यूज होता है लाइट का, कैसे सनलाइट का, कैसे आ, आपको बात करें उधर <clears throat> कैसे क्लोरोफिल का, क्लोरोप्लास्ट क्या होता है, एपिडर्मिक क्या होता है, स्टोमाटा क्या होता है, सब के बारे में डील कर चुके हैं। अब बात करते हैं हम लोग हेट्रोट्रॉपिक NUTRITION। इसमें देखिए ऑटोट्रॉपिक क्या होता था, शाकाहारी, और इसका मतलब क्या होता है, मांसाहारी, ठीक।
ठीक है, देखिए मांसाहारी जो भी हो गया, मांसाहारी हो गया, शाकाहारी हो गया, ये सब कुछ आते हैं इसमें। आ, मतलब हेटेरोट्रॉपिक में क्या होता है, जो कि खाना खुद से नहीं बनाया उसको बोलते हैं हेटेरोट्रॉपिक। देखिए in heterotrophic mode of nutrition organism क्या करता है, organism can not prepare food on their own, अपने से खाना नहीं बनाता है। Heterotrophs obtain energy from organic molecule already produce by the autotrophs, जो कि ऑटोट्रॉप बनाते बनाए हुए होते हैं जो उसको हम लोग खाते हैं। जैसे कि पेड़ फोटोसिंथेसिस किया यानी ऑटोट्रॉपिक है और फल बनाया तो उस फल को हम लोग खा के तो हम लोग क्या हो गए, हेटरोट्रॉप हो गए। अब कहते हैं the heterotrophic form of nutrition differ from depending on the type, availability of and process of obtaining food material by the organism. ये जो हेटरोट्रॉपिक फॉर्म ऑफ न्यूट्रिशन है डिफर करता है, डिपेंड करता है कि कितना आपके पास अवेलेबिलिटी है और कितना ऑब्टेन किया था आपने, ऑब्टेन ऑर्गेनिज्म कितना ऑब्टेन किया था। हो सकता है कि आप जिस पे जिससे आप खाना लेने गए हो उस पेड़ पे पाँच ही आम हो, दूसरे वाले पर दस आम हो, डिपेंड करता है कि उसका अवेलेबिलिटी कितना है। अब बात करते हैं इसमें देखिए जो हर्बीवोरस है, कार्निवोरस, ओमनीवोरस, सेप्रोफाइट्स एंड पैरासाइट्स, इस सबको इंक्लूड किया गया एक टर्म में, जिसको हम लोग बोलते हैं तीन टाइप में। देखिए पहला क्या, होलोजोइक। होलोजोइक में कौन कौन आते हैं, हर्बीवोरस यानी प्लांट ईटर्स, कार्निवोरस मतलब कि मीट ईटर्स, ओमनीवोरस मतलब कि both plant and meat eaters. दोनों को क्या करते हैं, तीनों को कंबाइन कर देते हैं, process the holozoic mode of nutrition. तीनों मिला मिला क्या होता है, होलोजोइक न्यूट्रिशन बनता है। इसमें क्या होता है कि complex food molecules are taken in and then broken into down into simpler and soluble molecule in the type of nutrition. Nutrition में क्या होता है कि हम लोग जो बड़े बड़े मॉलिक्यूल लेते हैं उसको तोड़ा जाता है छोटे छोटे टुकड़ों में ताकि वो सना सके, यानी सॉल्यूबल मॉलिक्यूल में बदल दिया जा सके। कब, किस टाइप के न्यूट्रिशन में, होलोजोइक न्यूट्रिशन में। एग्जाम्पल हो गया आपका amoeba, cow, goat, dog, cat, human being, इसमें हम लोग आते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन में। अब बात करते हैं हम लोग सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन। सेप्रोफाइटिक का आपने नाम सुना होगा, जैसे कि अमर बेल हो गया जो कि लीची के पेड़ पर हो जाता है, ठीक है। इसका क्या होता है, सेप्रोफाइट क्या होता है, सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन बोले या फिर पैरासाइटिक न्यूट्रिशन बोले, क्या होता है देखिए सेप्रोट्रो सेप्रोट्रॉप्स होता है ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि सेप्रोट्रॉपिक मोड न्यूट्रिशन को सॉल्व करता है, यानी कि फॉलो करता है। इसमें क्या होता है, they usually feed upon deads and organic matter, breaking down complex materials outside the body and absorbing it. इससे होता है जो मरे हुए चीज़ होता है उस पर ये क्या होता है, ये फीड अप करता है और उनके उनके जो यूज के उनके जो सामान उन्होंने जो अपने कॉम्प्लेक्स मटेरियल अपने शरीर के अंदर शरीर के अंदर जमा कर रखे हैं उनको तोड़ करके ये लोग यूज करता है। जैसे कि आपका हो गया फंगी हो गया, ब्रेड मोल्ड पे हो जाता है, मशरूम हो गया, यीस्ट हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ये सब क्या हो गया सेप्रोफाइटिक, यानी कि ये दूसरे के मरे हुए, जैसे मान लीजिए कोई चीज़, कोई आदमी मर गया तो उसका जो न्यूट्रिशन का जो शैली रहा होगा या फिर जो एब्जॉर्ब न्यूट्रिशन रहा होगा उसको यूज कर देता है कौन, चींटी वगैरह हो गया, आपको जो भी हो, जो कि बैक्टीरिया हो गया, ये सब क्या होता है सेप्रोफाइटिक मतलब सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। होलोजिक समझ में आएगा, होलोजिक में कौन कौन आता है, हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस। सेप्रोट्रॉपिक में कौन कौन आता है, जो कि डेड मरे हुए चीज़ पे आ जाता है और उसका एनर्जी लूज करके लूज करके खा जाता है।
होता है पैरासाइटिक NUTRITION। पैरासाइटिक क्या होता है देखिए, पैरासाइट्स are the organism, parasitic एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके पास पैरासाइटिक NUTRITION होता है, ठीक। ये ऑर्गेनिज्म या, या तो रहता है और मतलब लिव आइदर ऑन और इनसाइड द बॉडी, या तो शरीर पर नहीं तो शरीर के अंदर रहता है। Of the organism to obtain the NUTRITION, अपने खाना खाने के लिए या तो उसके अंदर रहता है ना तो उसके ऊपर रहता है, विदाउट किलिंग देम, बिना उसको मारे हुए। एग्जाम्पल जैसे कि प्लाज्मोडियम हो गया, टिक्स हो गया, लाइस हो गया, लीच हो गया, टेपवर्म हो गया, फ्लैटवर्म हो गया, प्लांट लाइक कैसकटा हो गया, यानी अमरबेल हो गया, येलो रैटल हो गया, एक्सेट्रा। ये सब क्या है, सब पैरासाइटिक NUTRITION है। यानी ये लोग क्या करते हैं कि किसी के ऊपर रहते हैं या फिर किसी के अंदर चले जाते हैं, ताकि उनका क्या करें, ये उनका काम क्या हुआ, खाना ये लोग यूज कर सकें। जैसे कि लीच हो गया, यानी कि आपको जैसे कि जो खटमल हो गया, टेपवर्म हो गया यानी चाड़ा हो गया, फ्लैटवर्म ये सब हो गया, केचुआ हो गया, ये सब हो गया, कैसकटा यानी अमरबेल हो गया, येलो पैरासाइट रेटल हो गया, ये सब क्या होता है, पैरासाइटिक NUTRITION में होता है। अब आता है difference between two modes of NUTRITION। पहला क्या है ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, दूसरा क्या है हेटरोट्रॉपिक NUTRITION। देखिए इसका डिफरेंस क्या होता है, we will deal with difference between autotrophic and heterotrophic. देखिए ऑटोट्रॉपिक में क्या है, it occur in green plant, some bacteria and some protist, it occur in fungi and animal. देखिए ऑटोट्रॉपिक में क्या होता है, ये ग्रीन प्लांट पे होता है, मतलब ग्रीन प्लांट में होता है। ऑटोट्रॉपिक क्या होता है, it occur in fungi and animal, fungi और एनिमल में होता है। क्लोरोफिल इसमें नेसेसरी होता है सोलर एनर्जी को रोकने के लिए, इसमें क्लोरोफिल की कोई जरूरत नहीं है। फूड में इसमें क्या होता है, सी ओ टू को तोड़ करके बनाता है और वाटर और इसको रॉ मटेरियल मानता है। इसमें फूड हम लोग डायरेक्टली ले लेते हैं, किससे, इससे हम लोग फूड ले लेते हैं और खा लेते हैं। डाइजेशन ऑफ फूड होता इसमें डाइजेशन नहीं होता, इसमें डाइजेशन होता है। और आगे देखते हैं, they are placed at the bottom, ये सबसे ऊपर कौन होते हैं, सबसे ऊपर खाना बनाने वाला। और क्या होता है, they are placed above producer in the middle of food chain, यानी कि खाना बनाने क्या होता है ये, they are placed above producer in the middle of the food chain as consumer, और कंज्यूमर में ये मिडिल में आता है और प्रोड्यूसर में ये ऊपर आता है। Next one, plant blue algae और साइनोबैक्टीरिया की एग्जांपल है ऑटोट्रॉपिक का, और एनिमल इंक्लूडिंग ह्यूमन जो होता है इसका एग्जांपल किसका है, हेटरोट्रॉपिक का। तो आपको आशा करते हैं आपको डिफरेंस बिटवीन ऑटोट्रॉपिक हेटरोट्रॉपिक समझ में आ गया होगा। अगला टॉपिक जो हम लोग बात करेंगे कल लेक्चर 2 में, उसमें होगा NUTRITION इन ह्यूमन बीइंग, इसके बारे में होगा कैसे हम लोग उसको पचाते हैं खाते हैं, इसके बारे में होगा। सो तब तक के लिए, अ, bye bye and thank you so much. अगर आपको अच्छा लगा हो तो please like share subscribe and आप क्या करिए, इसका पीडीएफ आपको चाहिए होगा तो आप WhatsApp group seven seven eight one zero three five three seven seven five हमारा जो WhatsApp ग्रुप है उससे जुड़िए, या फिर TELEGRAM पे जुड़िए। इन दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होगा, please join through the link, जैसे कि आप कहीं और ना भटके। और अगर आपको लगता है कि अगर आपका WhatsApp सिक्योर नहीं होगा, आपका नंबर अलग यूज हो जाएगा, तो please kindly request to join TELEGRAM group, because WhatsApp से ज़्यादा फीचर TELEGRAM में होता है और वहाँ पे आपको क्विजेज भी करवाए जा सकते हैं। आपका रैंक भी आपको पता होगा कि आप इतने बच्चों जितना पढ़ रहे हैं, पाँच सात ही पढ़ रहे हैं, जितना भी पढ़ रहे होंगे उनमें आपका रैंक क्या है और आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। सो तब तक के लिए bye bye, thank you so much.